कलकत्ता के बजार कलकत्ता की जो मार्कीट है उसके इतने बुरे हलात है एक वीडियो आई है उसने तहलका मचाके रख दिया है बंगला देशी नहीं जा रहे बंगला देशी नहीं जा रहे बंगला देशी नहीं बाइकाट किया है और जो हिंदुस्तानी है वो यू हाथ जोड़ कर माफी मांग रहे हैं के बंगला देशी भाईयो आजाओ नई तो हमारा बिजनस तबाह हो जाएगा हम तबाह हो जाएंगे मूदी जी को पीट रहे हैं मूदी जी को रो रहे हैं कि ये मूदी ने भटा बिठा दिया है बंगला देशियों को विजा दो बंगला देशियों को आने दो असलाम अलेकुम विवार्ज मैं हुआ है अहसान खान और आप देखने हैं योट्यूब चैनल एहसान डियक्शन विद एहसान आपको बताएं कि वेस्ट बंगाल से एक वीडियो जी हाँ उसने इस वक तहलका मचाके रख दिया है और कैसे वो वीडियो आप भी देखिएगा क बंगला देशियों ने सबक सिखा दिया है वाके ही बंगला देशी एक अजीम कौम है और सबक ये सिखाया है कि वो नहीं जा रहे वेस्ट बंगाल में बाइकाट कर दिया है कलकत्ता की जो मार्किट है वो वेरान है और वो वहां पर जिस भाई साब ने ये वीडियो बनाई है वो भाई कमाल कर दिया है वो लोगों से यानि बस के जो ऑनर है फिर बस से लेकर रिक्षा वाले तक यानि जो रिक्षा चलाती है उन से पूछा फिर होटेल वालों से पूछा कि कैसे हालात हैं बताईएगा बंगलादेशी नहीं आ रहे तो फिर उस पर जो उन्होंने कहा ह वो सुनने वाला है इक बस आर की बात मैं देख रहाता, वो कह रहे हैं, को भाई साप पहले क्या होता थाखा से जो कलकटा बस चलाने सिर्फ एक कंपनी का, वो कहता है कि है कि अव्रीडे, अब क्या होता है? दो से नाइं बस भी नहीं आती, इतने बुरे हलाब सब कम्पनी की जो बस्स हैं उनकी में बात कर रहा है उनको कहा है मिलाकर भी दो शे से तीन बस नहीं आ रही ह। इतने बुरे हालाद वो कह रहा कि हम ये सोच भी नहीं सकते थे साथ इसाथ जो मूदी के स्पोर्टर्स है ना वो भी कह रहे हैं कि मूदी जी कुछ हरम कर लो भई बंगला देशियों से रिष्टा अपना बेहतर कर लो उनको आने दो बंगला देशियों मतलब इस तरह तो बिजनस नी चलेगा हमारा तो कारोबार ठप हो जाएगा इसी को पर वीडियो क्लिप पर मैं चाहूंगा कि वो देखे सबसे पहले फिर हम इसके उपर बात करेंगे वीडियो देखने से पहले चैनल को जनाब कर लें सबस्क्राइब और बैर आइकन भी प्रस कर दें 3, 2, 1 and Q मध्धोकोल कातर इं मार्कवे स्टीटेर शब्चे ते बैस्तो तो मो पोरिबाण स्वांशतार ओफिस शैमोली शोहर्दोबा बाब बियाटी सिर ओफिस बहुचरे रोन्नामनों स्वाशकोने पूजोर आगे ऑफिसेर मोद थे पूजोर आगे ऑफिसेर मोद थे किन्तु बैस्तोतार धूम पोर जाए तो एबार चोबीटा क्या मुण शेटा देखवो प्रब्लम होच्छे विजा दिच्छे ना अप पूजो कोड़िए को साइग में पूजोर दिच्छे ना जम पूजोर लेफिवे बांगलादेशी परफिटोक होग ऑफिसेर मोद भाज़गे में पूजोर लेफिए जिदे ना जयोर एंबेकों बांगलादेशी परफिटोकर यह देखिया, प्रक्षेवाला अलेकिन तो एक अखनकार अठ्थूलेशी भेंगेपुर्वे एटा किन तो स्वभाई अकोपोटे शिकर होगे तो आमादे नौजोर थाक पे प्रोती पारेर मोथ अपना जानें जे आमी कोलकातार किंग्भा भारोतेर बांगलादेशी पोट जोटो देल सुख दुख निये शक्षमाई बोली एबंग अमार प्रोती बेदन गुलोते शक्षमाई तादेर कोथा माला हुआए कि अधा ठीक जे बास्तो बोतार कारोने आजके विसा शंक्रांतों जे कोठीन शिद्धन भारोत च्वरकार निये छे एबंग कोणो कुट्नुईतिक पड़ जाए दुई देशेर अबस्था जुदी एक्टु शितल अबस्थार मुद्धे ओ शंस्तिष्टरा बोल्चेन भ श्री स्थे शंस्तो बोल्चेन भारट शंपूर के नेतिवाचक प्रभाप्ने इक उद्धन जारा फारोक बिदेशी ना जे स्थे एबंदेशी न्मानुषण भांगलादेशे स्थे शाधने घर भारुत अखने दार्टार ता ताधेर इतिवाचक मनभाव बोल्चे जे र वीवर्ज आपने ये वीडियो देखी है किस तरह से इसमें वो तमाम नाजर दिखाए गए हैं एक वीडियो दो मैंने वो भी देखी थी जिसमें नियू मार्कीट है जो कलकता की वो इस वक्त कबरस्तान का मनजर पेश कर रही है क्योंकि जो बंगला देशी है जो गयूर बंगाली है बंगला देश से जिनका तालुक है उन्होंने भारत जाने से इंकार कर दिया है वो कहते हैं कि हम नहीं जाएंगे देखें भारत बहुत ज़्यादा जो पैसा है वेस्ट बंगाल के जो लोग है कलकता यहां से जर्नेट करते हैं रेविन्यू क्योंकि वो अब देखें बहुत सारे जो विस्टर्स हैं बंगला देश से आते हैं भारत में उसकी मद में आपको बता साथ सो पचास करोड एवरी मन्थ जो आई एन नार की में बात कर रहा हूं इंडिन रुपीज की वो यहां से जर्नेट करते हैं इतना ज़्यादा वो पैसा कमाते हैं लेकिन बंगला देश ने कहा कि बंगला देशियों ने सोचा कि यह तो हमारी पीट में छुरा घूंते है हम इनको क्यों इतना इनको फेवर करें इनके फाइदे में जाएं हमने अगर घूमना फिरना है हमने अगर इलाज करवाना है तो हम किसी और देश में चले जाएंगे हम पाकिस्तान में चले जाएंगे हम सिंगपूर में चले जाएंगे हम किसी और मुलका रुक कर रहेंगे लेकिन भाई भारत में नहीं जाएं मेरे साथ एक बंगलादेशी का रापता हुआ है मुझे उसने फोन कॉल की वो कह रहे हैं कि मैं मर जाओंगा लेकिन मैं भारत नहीं जाओंगा भारतियों ने हमारे साथ अच्छा नहीं किया जो भारत की हुकूमत है उसने हमारे साथ बिल कर वा सको फिर मैंने उनको बताया कि आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है चींता ना की जिएगा आईएगा पाकिस्तान में हर तरह का इंटरनेशनल लेवल का जो इलाज है वो होता है और आप आईएगा तो ये इस वक्त सित्ती बनी हुई है जिसकी वज़ा से जो वेस् किया हुआ है अपने कारोबार के उपर ये सारे का सारा निश्ट हो जाएगा वीवर्ज आप भी बताईएगा इस वीडियो के बारे में कमेंट सेक्शन में जाएगा कमेंट कीजिएगा मिलेंगे इन्शाला नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना और अपने इस चैन